हेलो एवरीवन, तो आज हम अपने Strings Playlist का क्वेश्चन नंबर 9 करने जा रहे हैं। क्वेश्चन का नंबर है Leetcode number 1657, medium level का क्वेश्चन है। क्वेश्चन का नाम है determine if two strings are close. Okay, तो this question has been asked by Google, Adobe, Microsoft, Morgan Stanley, Uber, Atlassian. Question अच्छा है, थोड़ा सा आपको बस ध्यान देना है इसमें, आपको क्लियर हो जाएगा। देखो, इनपुट और आउटपुट देख के समझते हैं कि क्वेश्चन क्या है, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि आपको एक वर्ड वन दिया रहेगा, ठीक है, और आपको ये बोल रहा है कि आपके पास दो ऑपरेशन है जो आप कर सकते हो, ठीक है, दो ऑपरेशन कर सकते हो। सबसे पहला कि स्वैप एनी टू कैरेक्टर्स, ठीक है, कोई भी दो कैरेक्टर को आप स्वैप कर सकते हो। वर्ड वन में कोई भी दो कैरेक्टर को आप स्वैप कर सकते हो, ठीक है। दूसरा ऑपरेशन वो क्या बोल रहा है कि आप कोई भी कैरेक्टर को चुनो और उसके जितने भी अकरेंसेज हैं ना उसको किसी दूसरे कैरेक्टर के अकरेंसेज से चेंज कर सकते हो। देखो मैं बता रहा हूँ ये क्या है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लेते हैं यहाँ पर आपके पास कोई string ऐसा है A B C C D, ठीक है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ ऑपरेशन टू में ये क्या बोल रहा है कि आपने मान लेते हैं ए को चुना और सी को चुना, ठीक है। तो ए देखो सी दो बार आ रहा है ना, मैं चाहता हूँ कि ए को मैं ट्रांसफॉर्म कर दूँ सी में, ठीक है। तो ए तो सी हो जाएगा, ये बी का बी रहेगा, और जो सी सी थे ना वहाँ पर ए आ जाएगा, ए ए, ठीक है, और ए डी हो गया, ठीक है। तो ये दो ही ऑपरेशन आप कर सकते हो। ओके, एक और एग्जांपल दिखा देता हूँ, ए ए सी ए बी बी, ठीक है। आप चाहते हो कि आप ए को बी में कन्वर्ट करो, ठीक है, तो ये ए है वो बी हो गया, ये ए है वो बी हो गया, ये सी का सी रह गया, ये ए है वो बी हो गया, और ये जो बी है वो ए हो गया, ये जो बी है वो ए हो गया, ठीक है, B B C B A A, okay. तो ये दो ही ऑपरेशन आप कर सकते हो, और आपको करना क्या है, आपको ये चेक करना है कि आप ये दो ऑपरेशन करके वर्ड वन को वर्ड टू बना सकते हो कि नहीं, है ना, वर्ड वन को वर्ड टू बना सकते हो कि नहीं। तो ठीक है, देख लेते हैं ये एग्जाम्पल का, ये, ये एग्जाम्पल देख लेते हैं कि कैसे इसका आंसर ट्रू है, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि वर्ड वन हमारा ए बी सी है और वर्ड टू हमारा बी सी ए है। तो देखते हैं, अ, यहाँ पर बी सी है ना, ठीक है। तो पहले क्या करो, ए ये बी और सी को स्वैप कर लो, सी और बी हो गया, ठीक है। फिर ए और बी को स्वैप कर लो, क्या हो जाएगा, बी सी ए हो गया ना वर्ड टू के बराबर। मतलब आपने ऑपरेशन वन यूज़ करके दोनों को इक्वल कर दिया, ठीक है। अब देखो इसको अप्रोच में कैसे लेना है वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले तो एक बात बताता हूँ कि यार मैक्सिमम वीडियोस में ना intuition नहीं बताया है, मैंने देखा था intuition नहीं बताया लोगों ने कि कैसे उनके मन में ये सोल्यूशन आया, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है यार। मैं अगर आपको अभी का अभी सोल्यूशन बता दूँ ना, सोल्यूशन बहुत छोटा सा और सिंपल सा है।
सोल्यूशन बहुत छोटा है और सिंपल है, लेकिन वो सोल्यूशन में आए कैसे वो ज़्यादा ज़रूरी है पता करना, ठीक है। तो चलो इसका intuition समझते हैं पहले, ओके। चलो ठीक है, मैं intuition बताना चाहता हूँ, ठीक है। अब डायरेक्ट मैं सोल्यूशन नहीं बताऊँगा, यही जो लोग नहीं बताते हैं जनरली, ठीक है। तो देखो मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, वर्ड वन ये है, वर्ड टू ये है, ठीक है। तो आपको याद करो उसने जब क्वेश्चन में तो दो ऑपरेशन दे रखा है ना, ऑपरेशन वन और ऑपरेशन टू, ठीक है। ऑपरेशन वन क्या था? स्वैप था। तो स्वैप आप किसको किसको करोगे? एग्जिस्टिंग कैरेक्टर्स को ही करोगे ना। जैसे मान लो सी है, इसको आप किससे स्वैप करोगे? जो यहाँ प्रेजेंट है उनमें से ही किसी एक से करोगे, है ना। थोड़ी ना आप सी को जेड से स्वैप कर दोगे, जेड तो यहाँ है ही नहीं, ठीक है। मतलब कोई नया कैरेक्टर आप नहीं ला सकते, राइट। तो देखो मैंने कुछ कुछ मैं कुछ कुछ वर्ड्स यूज़ कर रहा हूँ, नो न्यू कैरेक्टर, ठीक है, ये क्लियर हो गया। आप नया कैरेक्टर नहीं ला सकते, ये क्वेश्चन में बोल रखा है कि स्वैप करो एग्जिस्टिंग कैरेक्टर्स में ही, है ना। तो ये तो पता चल गया स्वैपिंग वाला। दूसरा देखते हैं ऑपरेशन टू, जो बोल रहा था ट्रांस, ट्रांसफॉर्म करने को। फॉर एग्जांपल आपको सी को ट्रांसफॉर्म करना है ए में, ठीक है, मतलब किसी एग्जिस्टिंग कैरेक्टर में ही ट्रांसफॉर्म करना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन में साफ साफ दे रखा है कि एग्जिस्टिंग कैरेक्टर में ही ट्रांसफॉर्म करना है। ये नहीं है कि सी को मैंने बोला कि सी को आप जेड भी कर सकते हो, नहीं, सी को आप उसी में ट्रांसफॉर्म कर सकते हो जो प्रेजेंट है। सी को मान लो ए में ट्रांसफॉर्म करना है तो ये सी ए बन जाएगा, और जहाँ जहाँ ए था वहाँ सी बन जाएगा, ठीक है। एग्जिस्टिंग कैरेक्टर में ही ट्रांसफॉर्म कर सकते हो और एग्जिस्टिंग कैरेक्टर में ही स्वैप कर सकते हो। तो पता है इससे एक पॉइंट तो पक्का से क्लियर हो गया कि जो कैरेक्टर्स वर्ड वन में है वो कैरेक्टर्स वर्ड टू में भी होना चाहिए, ठीक है। मतलब कि कोई भी एक ऐसा कैरेक्टर नहीं होना चाहिए जो दो, जो किसी एक में ही सिर्फ प्रेजेंट हो, है ना। मान लेते हैं यहाँ पर ए, यहाँ पर जेड भी होता, ठीक है, तब तो पॉसिबल ही नहीं कि वर्ड टू में मैं जा सकूँ, है ना, ठीक है। कोई भी ऐसा कैरेक्टर नहीं होना चाहिए जो किसी एक में हो। जो कैरेक्टर जो वर्ड वन में है वो वर्ड टू में भी होना चाहिए, ठीक है। जो वर्ड टू में है वो वर्ड वन में होना चाहिए, ओके। ये बात क्लियर हो गई कि हाँ, सिंस जो ऑपरेशन करने को बोला है वो बोला है कि एग्जिस्टिंग कैरेक्टर्स में ही करना है, मतलब नया कैरेक्टर नहीं आ सकता कहीं से भी, जादू से कोई भी ऑपरेशन से नया कैरेक्टर नहीं ला सकते। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो कैरेक्टर्स वर्ड वन में है वो कैरेक्टर्स वर्ड टू में होना चाहिए, जो कैरेक्टर्स वर्ड टू में है वो वर्ड वन में होना चाहिए। कोई भी ऐसा कैरेक्टर नहीं होना चाहिए जो किसी एक में ही हो सिर्फ, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया, ठीक है।
देखो ध्यान दो, मैं फ्रीक्वेंसी की बात नहीं कर रहा, ठीक है। यहाँ पर ए देखो दो बार है, यहाँ पर ए सिर्फ एक बार है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा अभी, फ्रीक्वेंसी पर आएंगे बाद में, बट अभी मैं बात कर रहा हूँ कि कौन कौन से कैरेक्टर्स प्रेजेंट है, ठीक है। ये चीज़ तो क्लियर हो गई कि भाई कोई भी ऐसा कैरेक्टर नहीं होना चाहिए जो किसी एक में हो सिर्फ, ठीक है, दोनों में होना चाहिए, को-, कोई भी कैरेक्टर उठा लो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो चलो हम इस पॉइंट से तो राज़ी हो गए, है ना, पॉइंट नंबर वन जो मैंने अभी यहाँ लिखा है इसको दिमाग में रखना, ठीक है। अब आगे देखते हैं, मैंने फिर से सेम एग्जांपल लिया है। तो चलो आपको ये चीज़ तो पता चल गया कि अच्छा जो कैरेक्टर्स, कोई भी ऐसा कैरेक्टर नहीं होना चाहिए जो किसी एक में ही हो सिर्फ। कैरेक्टर तो भाई जो वर्ड वन में है वो वर्ड टू में होना चाहिए। कोई भी नया कैरेक्टर अगर आ गया जो किसी एक में ही है सिर्फ, मतलब रिटर्न फॉल्स नहीं कर सकते, Strings Close नहीं है, ओके। अब आते हैं आगे, देखो चलो ठीक है, ये तो टेंशन ख़त्म हो गया कि भाई कैरेक्टर्स तो जो यहाँ पर है वो यहाँ पर भी होंगे, ठीक है। अब हमारा एक टेंशन क्या बचा है, एक लास्ट टेंशन है हमारा, देखते हैं उसको कैसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर सी को देखो तो सी यहाँ एक ही बार आ रहा है, यहाँ पर सी को देखो तो सी तीन बार आ रहा है, राइट, है ना। लेकिन पहला टेंशन तो ख़त्म हो गया ना कि सी यहाँ पर भी है और सी यहाँ पर भी है, पहला टेंशन ख़त्म हो गया है। एक वो अब दूसरा टेंशन इसको सॉल्व करते हैं। दूसरा टेंशन क्या है भाई, सी यहाँ वन है, यहाँ सी तीन बार है। तो देखो ये भी टेंशन नहीं है, देखो क्वेश्चन में क्या बोल रखा है कि आप ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। यहाँ सी एक बार है ना, यहाँ सी तीन बार है, तो यहाँ पर देखो तो सी को तीन बार कर सकते हैं क्या? सी को तीन बार कैसे कर सकते हो, सोचो, ट्रांसफॉर्म करके, है ना। तो देखते हैं सी को, अगर यहाँ पर कौन है भाई जो तीन बार है, बी है तीन बार, तो सी को ट्रांसफॉर्म कर दो बी से, तो बी यहाँ आ गया, ए आ गया, सी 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 ए आ गया। अब देखो सी यहाँ तीन बार आ गया, यहाँ पर भी सी तीन बार आ गया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब, अब देखते हैं कि चलो ये टेंशन तो ख़त्म हो गया, अभी इस पर देखते हैं। यहाँ पर बी एक बार है, यहाँ पर बी दो बार है, ठीक है। याद करो पहले क्या था, सी यहाँ एक बार था, सी यहाँ तीन बार था, है ना, ठीक है। अभी यहाँ पर देखते हैं इसमें क्या हुआ, बी मेरा एक बार है और यहाँ बी दो बार है, ठीक है। तो अभी भी मैं सैड हूँ, ठीक है, बट अब देखो तो लेकिन ट्रांसफॉर्म तो कर सकते हैं ना, तो ठीक है। तो देखो अभी मुझे क्या चाहिए, यहाँ पर बी दो बार चाहिए ना, क्योंकि वर्ड टू में बी दो बार है, है ना। तो मैं चेक कर लेता हूँ ना कि इस ये जो वर्ड है मेरा, इसमें कोई है बंदा जो दो बार आया है, उससे मैं ट्रांसफॉर्म कर लूँगा खुद को। यस, ए जो है वो दो बार आया है, तो मैं क्या करूँगा, ए को बी को ए से ट्रांसफॉर्म कर दूंगा, ठीक है। बी को ए से ट्रांसफॉर्म करूँगा तो क्या हो जाएगा, बी जो है वो ए बन जाएगा, ए है वो बी बन जाएगा, सी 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 ए है जो वो बी बन गया, देख रहे हो। अब यहाँ बी दो बार है, सी भी तीन बार है, यहाँ बी दो बार है, सी भी तीन बार है, और यहाँ पर ए एक बार है, यहाँ पर भी ए एक बार है, ठीक है। तो इसका मतलब पता है क्या हुआ, देखो ध्यान देना, इसका मतलब ये हुआ कि अगर यहाँ जो फ्रीक्वेंसीज है, यहाँ दो है, तीन है, एक है, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कौन से लेटर का है। फ्रीक्वेंसी देखो दो तीन एक है ना, यहाँ पर देखो फिर इससे लेटर से लेटर को भूल जाओ, सिर्फ फ्रीक्वेंसी देखो दो तीन एक, यहाँ पर भी दो तीन एक है, मतलब दोनों में जो है ना फ्रीक्वेंसीज भी सेम ही होने चाहिए। किस कैरेक्टर का है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो तो मैं ट्रांसफॉर्म कर लूँगा, वो दिक्कत नहीं है, हमें ट्रांसफॉर्म की आज़ादी दे रखी है, तो कैरेक्टर कोई भी कर सकता हूँ मैं ट्रांसफॉर्म करके। मुझे ये टेंशन है कि फ्रीक्वेंसी सेम होने चाहिए, उसमें टी टू थ्री वन है ना, तो इसमें भी टू थ्री वन ही होना चाहिए, ठीक है। तो एक और एग्जांपल दिखा देते हैं। एक एग्जांपल है मेरा, ये ए है, यहाँ पर ए ए है, ठीक है। तो पहला टेंशन क्या था कि कोई भी ऐसा कैरेक्टर है क्या जो वर्ड वन में है लेकिन वर्ड टू में नहीं है, या फिर कोई भी ऐसा कैरेक्टर है जो किसी एक में ही है सिर्फ, नहीं, इसमें ए है, इसमें भी ए ही है। वेरी गुड, पहला टेंशन हमारा ख़त्म, ठीक है। यहाँ पर ए का फ्रीक्वेंसी वन है, यहाँ पर ए का फ्रीक्वेंसी टू है, ठीक है, है ना। अब देखो यहाँ पर एक, अब ए को तो दो बार होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है, तो एक यहाँ पर कोई है ही नहीं जिससे ए खुद को ट्रांसफॉर्म कर सके, ठीक है। अब यहाँ पर देखो दोनों की फ्रीक्वेंसी भी अलग-अलग है, है ना, मतलब इसकी, इसके पास फ्रीक्वेंसी एक है, फ्रीक्वेंसी का सेट अगर बनाया जाए, फ्रीक्वेंसी का सेट बनाते हैं, इसके पास एक फ्रीक्वेंसी है, इसके पास दो फ्रीक्वेंसी है, देख रहे हो फ्रीक्वेंसी है ही नहीं सेम, है ना। यहाँ पर कितना अच्छा था, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी अगर देखा जाए तो सी का एक है, ए का दो है, बी का तीन है, वन टू थ्री। यहाँ पर फ्रीक्वेंसी देखा जाए तो ए का वन है, बी का टू है, सी का थ्री है, है ना। तो अगर फ्रीक्वेंसी सेम है तो देख रहे हो हम कन्वर्ट कर पाते हैं हर बार, याद करो हम आंसर ले आए थे यहाँ पर, है ना। फ्रीक्वेंसी अगर सेम है तो ट्रांसफॉर्म कर करके आंसर लेते आते थे, है ना। इसका मतलब सेकंड पॉइंट क्या हुआ कि जो फ्रीक्वेंसीज वर्ड वन में प्रेजेंट है, में है, वो फ्रीक्वेंसीज वर्ड टू में भी होना चाहिए। क्लियर? ये चीज़ समझ में आ गया? हाँ, मैंने आपको एग्जांपल भी दिखा दिया अगर, अगर, कि अगर फ्रीक्वेंसीज है वो अवेलेबल वन टू थ्री वन टू थ्री, इसमें वन टू थ्री फ्रीक्वेंसी है, यहाँ पर वन टू थ्री फ्रीक्वेंसी है, अगर दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है तभी मैं ट्रांसफॉर्म कर पा रहा हूँ, है ना। तो फ्रीक्वेंसी सेम होने चाहिए और ट्रांसफॉर्म मुझे आज़ादी है, कभी भी किसी को भी ट्रांसफॉर्म कर सकता हूँ, है ना। तो मैंने पहला चीज़ इंश्योर ये कर लिया कि भाई कैरेक्टर जो वर्ड वन में है वो वर्ड टू में है, और दूसरा ये इंश्योर कर लिया कि फ्रीक्वेंसीज भी सेम है दोनों में, तो मुझे कोई नहीं रोक सकता कि मैं वर्ड वन को वर्ड टू तक पहुंचा सकूं। एग्जाम्पल से ही क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। और ये दो पॉइंट ही इस क्वेश्चन का तोड़ है, ठीक है। ये दो पॉइंट ही क्वेश्चन का तोड़ है। पॉइंट वन जो ऊपर मैंने बताया, ये पॉइंट टू है मेरा, ठीक है।
तो अब देख लेते हैं कि कैसे सॉल्व करेंगे। अब तो बहुत सिंपल हो गया है ना, अब तो काफ़ी सिंपल हो गया। आप क्या करोगे, फ्रीक्वेंसी नाम का एक वेक्टर बना लोगे, frequency one, frequency two नाम का वेक्टर बना लोगे। frequency one में क्या करोगे, वर्ड वन की फ्रीक्वेंसी डाल देना। frequency टू में क्या करोगे, वर्ड टू की frequency डाल देना, है ना। और क्वेश्चन में दे रखा है सिर्फ लोअर केस इंग्लिश लेटर्स होंगे, सिर्फ लोअर केस इंग्लिश लेटर्स होंगे। तो क्या करेंगे, छब्बीस साइज का एक वेक्टर ले लेंगे frequency one, है ना, छब्बीस साइज का एक वेक्टर ले लिया frequency one के लिए। frequency टू के लिए भी छब्बीस साइज़ का वेक्टर ले लिया, है ना। तो छब्बीस साइज़ है तो एक दो तीन चार डॉट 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 डॉट, ठीक है, zero one two three twenty five, zero one two three dot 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 twenty five, three two one zero, ठीक है। अब देख लेते हैं, कोई भी क्वेश्चन देख के सॉल्व कर लेते हैं। जैसे याद करो वर्ड वन क्या था, वर्ड वन था मेरा C A B B B A, है ना। और वर्ड टू मेरा क्या था, A B B C C C, है ना। तो क्या करते हैं, पॉपुलेट कर लेते हैं frequency. Word one को पहले पॉपुलेट करते हैं frequency one वाले वेक्टर में। सी कितने बार आया है भाई, याद करो इंडेक्स ऐसे निकालते थे, है ना, सी माइनस ए करते थे ना इंडेक्स निकालने के लिए, ये मैंने बहुत पहले भी सिखाया था आपको, है ना। किसी कैरेक्टर का इंडेक्स निकालना है छब्बीस साइज़ के वेक्टर में, तो उसको माइनस ऑफ ए कर दो। तो पहले सी का निकालते हैं, सी एक बार आया ना, ठीक है, तो सी का एक यहाँ काउंट भर दिया, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, डॉट डॉट डॉट, ये जेड है, ठीक है। ए का भरते हैं, ए आया एक बार, बी आया एक बार, बी आया दोबारा, है ना, फिर बी आया तीन बार आ गया बी, और ए एक बार और आ गया, है ना, ए आ गया एक बार और, ठीक है, तो ए हो गया दो, है ना। तो हमने frequency को अपडेट कर दिया, चलो बढ़िया। अब frequency टू का भरते हैं, ए आया एक बार, बी आया दो बार और सी आया तीन बार, है ना। तो हमने frequency को तो अपडेट कर दिया, चलो ठीक है। अब मैंने दो पॉइंट क्या बोले थे, पहला पॉइंट क्या बोला था कि जो कैरेक्टर frequency one में है, मतलब वर्ड वन में है या तो frequency one में, ठीक है, जो कैरेक्टर वर्ड वन में है वर्ड टू में हो, ठीक है, पहला तो ये चेक कर लेंगे, ठीक है। मतलब अगर यहाँ ए में वो ए, अगर ए की वैल्यू ज़ीरो नहीं, यहाँ पर देखो ए जो है उसमें देख रहे हो नॉन ज़ीरो वैल्यू है, मतलब यहाँ पर मतलब ए है वर्ड वन में, और frequency टू में देखो यहाँ पर नॉन ज़ीरो वैल्यू है, वन है, मतलब ए वर्ड टू में भी है, ठीक है। मतलब अगर वर्ड वन में वो ए है तो वर्ड टू में भी वो होना चाहिए, और अगर वर्ड वन में नहीं है तो वर्ड टू में भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? यानी कि कंडीशन क्या लिखोगे, ऐसे लिखोगे कि if फ्रीक्वेंसी वन में यहाँ ए लिख देता हूँ ऐसे ही, ठीक है। ए अगर ज़ीरो के बराबर नहीं है, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी टू में भी उस ए का, ए मतलब जो भी कैरेक्टर आप ले रहे हो, मैं आई लिख देता हूँ, ठीक है, इंडेक्स मान के चलते हैं, है ना, I not equal to zero होना चाहिए, करेक्ट। फ्रीक्वेंसी वन में अगर वो नॉन ज़ीरो है तो फ्रीक्वेंसी टू में भी नॉन ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है। या फिर अगर फ्रीक्वेंसी वन में वो नहीं है, मतलब ज़ीरो है उसकी काउंट, तो फ्रीक्वेंसी टू में भी वो नहीं होना चाहिए, is equal to is equal to zero, ठीक है। ये दोनों है तो सेफ है हम, अगर ये दोनों नहीं है तो चुपचाप फॉल्स रिटर्न कर दूंगा मैं। ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। आप कैसे भी कंडीशन लिख सकते हो, ये आप पर है। ये मैंने सिंपल तोड़ दिया दो, दो इफ कंडीशन में कि अगर वो फ्रीक्वें वर्ड वन में है तो वर्ड टू में भी होना चाहिए, वर्ड वन में नहीं है तो वर्ड वन टू में भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये मैंने दो इफ स्टेटमेंट में इसीलिए तोड़ा तो ताकि मैं समझा सकूँ आसानी से, आप कैसे भी लिख सकते हो। पहला तो ये कि हाँ, जो कैरेक्टर वर्ड वन में है वही कैरेक्टर वर्ड टू में भी होना चाहिए, वाइस वर्सा। दूसरा मैंने क्या बोला था कि फ्रिक्वेंसीज जो है ना वो सेम होने चाहिए। तो फ्रीक्वेंसी वन में देखो तो क्या क्या है, दो है, तीन है, एक है। फ्रीक्वेंसी टू में क्या है, एक है, दो है, तीन है। ऑर्डर से मतलब नहीं है, ऑर्डर से थोड़ी मतलब है, ठीक है। हमें क्या मतलब है कि प्रेजेंट होना चाहिए। यहाँ पर दो है ना तो यहाँ पर भी दो है, यहाँ तीन है ना, यहाँ पर तीन है, यहाँ एक है, यहाँ एक है। तो कैसे, ये कैसे पता करोगे, सॉर्ट कर लो, दोनों को सॉर्ट कर लो, है ना। Sort frequency one, sort frequency two, उसके बाद दोनों इक्वल होने चाहिए। तो फ्रीक्वेंसी वन को अगर सॉर्ट करोगे तो क्या हो जाएगा, वन टू थ्री, बड़ा सा वेक्टर है ना, अब बाद में ज़ीरो ज़ीरो होंगे जो भी है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी टू को जब सॉर्ट करेंगे तो वन टू थ्री, बाद में ज़ीरो ज़ीरो होंगे, डॉट डॉट डॉट। तो देख रहे हो दोनों सेम हो जाना चाहिए, फ्रीक्वेंसी वन फ्रीक्वेंसी टू। तो लास्ट में ये भी चेक कर लेंगे, if frequency one is equal to is equal to frequency two return true, है ना। अगर नहीं है एल्स रिटर्न फॉल्स, ठीक है। देखो ये बहुत ज़रूरी है कि आपको intuition पता हो, ठीक है। हमने intuition देखा, intuition से हमने दो पॉइंट्स निकाले, ठीक है। पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये था, पहला पॉइंट ये था, है ना। और उन्हीं दोनों पॉइंट्स को बस हमने यहाँ पर कोड में कन्वर्ट कर दिया, है ना। तो बस यही दो पॉइंट को दिमाग में रखते हुए अगर आप इसको सॉल्व करोगे ना, सॉल्व हो जाएगा, सारे test cases पास हो जाएंगे। तो चलो बिल्कुल सेम का सेम स्टोरी अभी मैं कोड में उतारने वाला हूँ, और जब कोड में उतारूंगा तो मैं सेम स्टोरी सुनाता भी रहूँगा, तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलो स्कोरिंग स्टार्ट करते हैं। तो देख लेते हैं, क्वेश्चन बिल्कुल वही है जो मैंने बताया था, ठीक है। क्वेश्चन को आ, समझने में वेस्ट नहीं करते हैं टाइम, ठीक है। आपको मैंने समझा दिया था क्वेश्चन। तो डायरेक्ट स्टोरी उतारते हैं जो मैंने अभी सुनाया था, ठीक है। सबसे पहले तो लेंथ निकाल लेते हैं, वर्ड वन डॉट लेंथ, ठीक है, वर्ड टू डॉट लेंथ, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद मैंने क्या बोला था कि दो फ्रिक्वेंसी के लेंगे, वेक्टर लेंगे, वेक्टर ऑफ इंट, ठीक है, फ्रीक्वेंसी वन जो कि वर्ड वन के कैरेक्टर की फ्रीक्वेंसी स्टोर करेगा, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स का साइज़ का होगा, है ना, और इनिशियलाइज ज़ीरो से कर सक-, कर सकते हैं, but automatically C plus plus में बाई डिफ़ॉल्ट ज़ीरो से इनिशियलाइज होता है, तो मैं हटा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। ये फ्रीक्वेंसी वन हो गया, वर्ड वन के कैरेक्टर स्टोर करेगा, फ्रीक्वेंसी स्टोर करेगा, फ्रीक्वेंसी टू, ये टू हो गया, ठीक है। अब ठीक है, पॉपुलेट करते हैं, int I is equal to zero, I is less than M, I plus plus, ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ क्या हो जाएगा, वर्ड ऑफ वन का आई, ठीक है। पहले तो कैरेक्टर निकाला था, character C H is equal to word of one का आई, है ना। फिर याद करो इंडेक्स कैसे निकालते थे कैरेक्टर से, सी एच माइनस ए, है ना, int I D X is equal to C H minus A करते थे ना, इससे इंडेक्स निकल जाता था, ठीक है। अब फ्रिक्वेंसी में वहाँ पर कर देते हैं frequency I D X plus plus, frequency one है ना, ये वर्ड वन का हम कर रहे हैं, ठीक है। सिमिलरली चलो वर्ड टू का भी कर लेते हैं, ठीक है। वर्ड टू का लेंथ एन है, ठीक है, word two I index, uh, frequency two, ठीक है। और एक चीज़ और सोचो, दोनों का लेंथ तो भाई हमेशा इक्वल होना चाहिए। अगर लेंथ इक्वल नहीं है तो कभी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि एक्स्ट्रा कैरेक्टर आप ऐड कर नहीं सकते, वो तो क्वेश्चन में दे रखा है, तो पहले ही डाल दो ना, M not equal to N है तो रिटर्न फॉल्स कर दो, है ना। और यहाँ से क्या क्लियर हो गया कि एम और एन बराबर है, ठीक है। तो आप एक ही लूप में दोनों को कर सकते हो, एक ही लूप में दोनों को कर सकते हो, एम और एन बराबर है ना, ठीक है। तो कैरेक्टर सी एच वन कर दो, कैरेक्टर सी एच टू कर दो, वर्ड ऑफ टू का आई, ठीक है, और इंडेक्स वन कर दो और इंडेक्स टू कर दो, सी एच वन था ये, सी एच टू था ये, हो गया। फ्रीक्वेंसी वन में I D X one plus plus करेंगे, फ्रीक्वेंसी टू में I D X two plus plus करेंगे, as simple as that. Same कहानी उतार रहे हैं, फ्रीक्वेंसी हमने अपडेट कर दी, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बोला था, फर्स्ट पॉइंट, ठीक है, जो कैरेक्टर वर्ड वन में है वो कैरेक्टर वर्ड टू में भी होने चाहिए, ठीक है। तो उनका प्रेजेंस देख लेते हैं, ठीक है। For int I is equal to zero, I less than twenty six, I plus plus, ठीक है। सबसे पहले मैंने क्या बोला था कि इफ फ्रीक्वेंसी ऑफ वन के आई में अगर नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, मतलब वर्ड वन में वो प्रेजेंट है, तो frequency टू के आई में भी it should be not equal to zero, मतलब वी आर गुड। अगर वन में है तो वर्ड वन में है तो वर्ड टू में भी नॉट ज़ीरो होना चाहिए, तो इसमें भी कंटिन्यू कर देंगे, है ना, वी आर गुड। और अगर वर्ड वन में नहीं है, मतलब frequency one I is equal to is equal to zero है, तो frequency टू में आई में भी ज़ीरो ज़ीरो होना चाहिए, तब भी वी आर गुड। और ये दोनों कंडीशन नहीं हुआ तो भाई फॉल्स कर देंगे चुपचाप, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट हमने कर लिया कि जो कैर वर्ड वन में है वो कैर वर्ड टू में भी होना चाहिए, ठीक है। First point clear. Second point क्या था, frequency मैच कर लो भाई, जो frequency इसमें है frequency वन में, वो frequency frequency टू में भी होना चाहिए, ठीक है। तो मैच फ्रीक्वेंसीज है ना, तो उसके मैच करने के लिए क्या बोला था, सॉर्ट कर देते हैं, ठीक है। Frequency one and frequency one, ठीक है, ये सॉर्टिंग कर रहे हैं ना, इसीलिए time complexity n log n हो जाएगी, ठीक है। frequency टू वैसे भी कांस्टेंट है यार, frequency का साइज देखो ना ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है, frequency टू है ना, तो रिटर्न कर देंगे। अगर frequency वन जो है बराबर हो गया frequency टू के तो ट्रू रिटर्न हो जाएगा, अगर बराबर नहीं हुआ तो फॉल्स रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने फर्स्ट पॉइंट वेरीफाई कर लिया और सेकंड पॉइंट भी यहाँ वेरीफाई कर लिया, हमारा कहानी इधर ही ओवर हो गया। इसको सबमिट करके देखते हैं, let's see if are able to pass the test cases. Example test cases run कर लेते हैं, सारे पास हो जाने चाहिए, उसके बाद सबमिट कर लेंगे। Great, let's now submit this question. Great यार, we have solve this question, we have passed all the test cases. I hope आपको समझ में आया हो। Intuition is very important. किसी वीडियो में मैंने नहीं तो नहीं देखा, किसी ने अगर बताया तो अच्छी बात है, बट मुझे नहीं दिखा कि कहीं पर भी intuition अच्छे से मैंशनड है। तो कोई भी डाउट होता है please raise in the comment section, I try to help you out. See you guys in next video, thank you.